दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको चार ऐसी डिस्टोपियन किताबों के बारे में बताऊँगा जो आपको ज़रूर पढ़नी चाहिए। इन किताबों का वो लेवल है कि बड़े बड़े क्रिटिक्स ने इन बुक्स को वर्ल्ड की ऑल टाइम बेस्ट बुक्स की कैटेगरी में रखा है। लिस्ट में सबसे पहले नंबर पर आती है पूरी दुनिया में सबसे फ़ेमस किताब 1984 जॉर्ज ऑरवेल का एक ऐसा फिक्शनल वर्क जिसे देखकर लगता है कि ये कैसा फिक्शन है। ईयर 1949 में इस बुक को पब्लिश करवाया गया और इसमें प्रेडिक्शन की गई है कि 1984 में दुनिया कैसी हो सकती है। किताब की कहानी बहुत ही अनोखी है, एक तानाशाह बिग ब्रदर जो कि सिटी में हर किसी पर नज़र रखता है। कोई उसकी परमिशन के बिना कुछ नहीं कर सकता। करना तो बहुत दूर की बात है, सोच भी नहीं सकता, पढ़ भी नहीं सकता, क्योंकि बिग ब्रदर ने हिस्ट्री की सारी बुक्स को जलवा दिया है। कहानी में विंस्टन स्मिथ नाम का एक फ़ाइल वर्कर है जो पार्टी के लिए काम करता है और पार्टी से ही नफरत भी करता है। इसे जूलिया नाम की एक लड़की से प्यार हो जाता है जो इसके लिए जानलेवा हो सकता है, जिसके लिए इसको सजा मिल सकती है। अब आगे क्या होता है जानने के लिए आपको नोवेल पढ़नी होगी, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। ये नोवेल एक क्लासिक नोवेल है दोस्तों। 1932 में पब्लिश हुई किताब Brave new world हमारे लिस्ट में दूसरे नंबर पर है। ये ब्रिटिश राइटर एल्डस हक्सली की फिफ्थ नोवेल थी। इस किताब में साइंस के फ्यूचर को लेकर इमेजिनेशन की गई है। ये इमेजिनेशन इतनी शॉकिंग और खतरनाक है कि एक बार के लिए किसी की भी रूह कांप जाए। इस किताब में एक ऐसी सोसाइटी दिखाई गई है जिसे देखकर हमें नफरत सी होने लगती है, लेकिन फिर भी बहुत से क्रिटिक्स मानते हैं कि ये ट्वेंटी सेंचुरी की सबसे बेस्ट नॉवेल्स में से एक है। इस सोसाइटी में कुछ ऐसा रूल है कि औरतें यहाँ पर बच्चे पैदा नहीं करती, उन्होंने अपने गर्भ सरकार को दे दिए हैं। अब बच्चे सरकार अपने हिसाब से पैदा करती है। सरकार ने बच्चे पैदा करने की ज़िम्मेदारी लेकर पाँच कैटेगरीज में बच्चों को बांट, अल्फ़ा, बीटा, गामा, डेल्टा और एप्सिलिन। अल्फ़ा कैटेगरी में बहुत तेज दिमाग वाले, हैंडसम और लंबे बच्चे आते हैं, जबकि बाकी कैटेगरीज में उनके लो लेवल के बच्चे आते हैं। सरकार खुद ही इनके दिमाग को विकसित होने नहीं देती। इस समाज में खुले रूप से सेक्स होता है और सोम नाम का एक नशीले ड्रग का यूज़ किया जाता है जब भी कोई दुखी होता है। तो ये सोसाइटी कुछ ऐसी है कि यहाँ पर शादी करना, बच्चे पैदा करना, माँ बाप बनना, इन सब चीज़ों को नफरत की नज़र से देखा जाता है, यानी कि कोई भी पसंद नहीं करता है समाज में। एक एज पर जाकर सबकी डेथ हो जाती है और उस डेथ से किसी को कोई दुख नहीं होता, खुद मरने वाले को दुख नहीं होता, क्योंकि उसने अपनी ज़िंदगी में सारे मज़े लूट लिए होते हैं। बड़ी कमाल की नोवेल है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। 1985 में पब्लिश हुई handmaid's tale Canadian author Margaret Atwood की बहुत ही फ़ेमस नोवेल है दोस्तों। इस किताब में भी फ्यूचर की इमेजिनेशन की गई है, जिसमें समाज का एक घिनौना चेहरा हमको दिखाया गया है। किताब में एक रूलिंग क्लास है, उनके लिए कुछ हैंडमेड्स यानी कि घर में काम करने वाली दासियां बच्चे पैदा करने का काम करती है। इस किताब में एटवुड ने डिस्टोपिया को फीमेल पॉइंट ऑफ व्यू से दिखाने की कोशिश की है। कहानी अजीब तब लगती है जब उनके कमांडर्स उनके साथ में सेक्स करते हैं उनकी बीवियों की मौजूदगी में।
इस सोसाइटी में एक स्ट्रिक्ट ड्रेस कोड फॉलो किया जाता है, यानी हैंडमेड्स के लिए सफ़ेद कपड़े, लाल कपड़े, कमांडर्स और उनकी बीवियाँ नीले कपड़े पहनेंगी और विधवाएँ काले रंग के कपड़े पहनेंगी। कहानी की मेन कैरेक्टर ऑफरेड, जिसे रेगुलर बेसिस पर अपने कमांडर के साथ सेक्स करना होता है, इसे एक रूम में रखा जाता है। ज़रा सी भी फ्रीडम नहीं है, बस एक ही फ्रीडम है कि ये शॉपिंग करने जा सकती है। अजीब बात तो ये लगती है कि खुद कमांडर की बीवियाँ उस वक्त मौजूद होती है जब कमांडर ये काम कर रहा होता है। आपको ये किताब ज़रूर पढ़नी चाहिए अगर आप थोड़ा सा भी फेमिनिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू रखते हैं तो। नोवेल बिल्कुल अनोखे ढंग से लिखी गई है दोस्तों, ज़रूर पढ़नी चाहिए। चौथे नंबर पर है 1954 में पब्लिश हुई दुनिया भर में फेमस किताब लॉर्ड ऑफ the flies. इसे लिखा था Nobel prize winning author William Golding ने। इस किताब में कुछ स्कूल में पढ़ने वाले ब्रिटिश बच्चों का एक ग्रुप होता है जो एक आइलैंड पर जाकर फंस जाता है और फिर शुरुआत होती है इन बच्चों में सत्ता की लड़ाई की। ये किताब अनोखी इसलिए है क्योंकि बाकी किताबों के मुकाबले ये रियलिटी से ज़्यादा करीब लगती है। माना जाता है गोल्डिंग ने इस किताब को अपने दो पर्सनल एक्सपीरियंसेस के आधार पर लिखा था, प्रभावित होकर लिखा था। पहला तो जो उन्होंने उस टाइम के स्कूल के बच्चों की हरकतों को देखा और दूसरा सेकेंड वर्ल्ड वॉर। किताब बड़ी कमाल की है, एक बार ज़रूर पढ़नी चाहिए। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई है दोस्तों। आज की वीडियो में बस इतना ही।